साथियो, पुरानी नीतियों पर चलते हुए, फेल हो चकी नीतियों पर चलते हुए, न देश का भाग्य बदल सकता है और ना ही देश सफलत हो सकता है पहले की सरकारे किस एप्रोच के साथ काम कर रही थी, आज हम किस सोच के साथ काम कर रहे हैं, ये समझना बहुत जरूरी है गरीबों के लिए आवाज देनी की योजनाएं हमारे देश में लंबे समय से चल रही थे लेकिन 10-12 साल पहले के आकड़े कहते थे कि हमारे गावों के लगभग 55 प्रतिशत 75 परसंट परिवार ऐसे थे जिनके घर में पक्का साउचाले नहीं था गरीबों के घर की योजनाएं पहले चल रही थी, उनमें भी इस पर ध्यान नहीं दिया जाता था गर सिर ढखने की छत नहीं होती है, जगर बर नहीं होती है, गर एक आस्था का स्थल होता है जहां सपने आकार लेते हैं, जहां एक परिवार का वरतमान और भविशता होता है इसलिए, 2014 के बाद हमने गरीबों के घर को सिर्फ एक पक्की छत तक सिमित नहीं रखा बलकि हमने गर को गरीबी से लडाई का एक ठोस आधार बनाया गरीब के ससक्तिकर्ण का उसकी गरीमा का माध्यम बनाया आज सरकार के बजाएं लाभारती खुद तै करता है कि पी-एम आवास योजना के तहट उसका घर कैसा बनेगा यह दिल्ली से तै नहीं होता है, गांधी नगर से तै नहीं होता है, खुद तै करता है सरकार सीधे उसके बैंक एकाउंट में पैसा जमा करती है गर बन रहा है, यह प्रमानित करने के लिए हम अलग-अलग स्टेज पर घर की जियो टैगिंग करते हैं आप भी जानते हैं कि पहले ऐसा नहीं था, लाभार्ती तक पहुँचने से पहले घर का पैसा ब्रस्टा चार की भेंट चड़ जाता था जो घर बनते थे, वो रहने लायक नहीं होते थे भाई और भेनों, प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट बन रहे घर, आज सिर्फ एक योजना तक सिमित नहीं है यह कई योजनाओं का एक पैकेज है इस पे स्वच्च भारत अभ्यान के तहट बना सवचालय है इसमें सवभाग्य योजना के तहट बिजली कनेक्शन मिलता है इसमें उजबला योजना के तहट मुफ्त एलपीजी कनेक्शन गैस का मिलता है इसमें जल जिवन अभ्यान के तहट नल से जल मिलता है पहली ये सारी सुविधाएं पाने के लिए भी गरीब को सालों साल सरकारी दप्तरों के चक्कर लगाने पड़ते थे और आज गरीब को इन सभी सुविधाओं के साथ ही मुप्त राशन और मुप्त इलाज की सुविधा भी मिल रही है आप कल्पना कर सकते हैं गरीब को कितना बड़ा सुरक्षा कवच मिला है